अब सरकारी राशन की दुकानों पर बिना अंगूठा लगाए ही मिलेगा राशन। यूपी सरकार ने दे दिया बड़ा आदेश। हमारे साथ समझिए राशन की दुकानों से जुड़े नियम का पूरा अपडेट। अब किसी को राशन मिलने का नहीं करना होगा वेट, अंगूठा लगाने का हो गया झंझट खत्म। अब फोन पर ओ टी पी के जरिए मिलेगा राशन, जानिए कैसे। अब राशन की दुकानों पर बिना अंगूठा लगाए ही राशन मिल जाया करेगा। अब ये कैसे और किस तरह होगा, ये नियम लागू करने के पीछे उद्देश्य क्या है, हम आपको कुछ ऐसे ही अहम प्रश्नों के जवाब देने जा रहे हैं। दरअसल भारत में आज भी कई लोग ऐसे हैं जो गरीबी रेखा स्तर पर अपना जीवन यापन करते हैं। ऐसे लोगों को भारत सरकार व कई राज्य सरकारें बेहद कम दामों पर राशन उपलब्ध कराती हैं। इसी राशन स्कीम का लाभ लेने के लिए लाभार्थी को अपना अंगूठा राशन मशीन पर लगाना होता है। विदित है कि भारत सरकार नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत कम कीमत पर राशन मुहैया कराती है। जानकारी के अनुसार कम कीमत के राशन की सुविधा का लाभ लेने के लिए लोगों के पास राशन कार्ड होना जरूरी है। राशन कार्ड लेने के लिए फिलहाल खाद्य वितरण दुकान पर जाकर लोगों को अपना अंगूठा लगाना पड़ता है, जिससे उनकी पहचान जाहिर हो जाया करती है। लेकिन अब उत्तर प्रदेश में लोगों को पी ओ एस मशीन पर बिना अंगूठा लगाए राशन मिलने की बात निकलकर सामने आई। फिलहाल योगी सरकार ने इस नियम में बड़ा फेरबदल कर दिया। जैसा कि यूपी में करोड़ों लोग राशन कार्ड पर अलग अलग सरकारी योजनाओं का लाभ लिया करते हैं, इसमें बहुत कम कीमत पर राशन भी जरूरतमंदों को दिया जाता है। अब तक राशन लेने के लिए उन्हें सरकारी दुकान पर जाकर अंगूठा लगाना पड़ता था, तब कहीं जाकर राशन मिल पाता था। लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने कुछ लोगों के लिए इससे जुड़े नियमों में बदलाव कर दिया है, जिसके अनुसार अब इन लोगों को अंगूठा लगाने की जरूरत नहीं होगी। उन्हें अब सिर्फ ओ टी पी के जरिए ही राशन कार्ड पर राशन मिल जाया करेगा। जानकारी के अनुसार ये व्यवस्था उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले से प्रारंभ करी जा रही है। अब ऐसे में आप ये भी समझ लीजिए कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। दरअसल आमतौर पर ऐसा देखा जा रहा है कि कुछ राशन कार्ड धारक ऐसे भी हैं जिनका मशीन पर अंगूठा लगता ही नहीं, जिस वजह से उन लोगों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। इसलिए योगी सरकार ने ओ टी पी की नई व्यवस्था शुरू कर दी है। लेकिन ये प्रक्रिया सभी के लिए नहीं होगी। इस प्रक्रिया का लाभ ऐसे लोग ही ले पाएंगे जो बुजुर्ग हैं या फिर मेहनत मजदूरी का काम किया करते हैं और जिनके अंगूठे का निशान खराब हो चुका है। जानकारी के अनुसार जिन कार्ड धारकों के अंगूठे के निशान चले गए हैं, उन लोगों को अपना फोन नंबर जिला पूर्ति कार्यालय में एक एप्लीकेशन के साथ देकर रजिस्टर्ड करवाना होगा और फिर इसके बाद वो राशन ओ टी पी के जरिए ले सकेंगे। पहले जब कोटेदार के पास अंगूठा लगाकर राशन लेते थे, अब उन्हें वहां अपना मोबाइल नंबर बताना होगा। मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद ओ टी पी आएगा और ओ टी पी बताने के बाद उन्हें राशन मिल जाया करेगा। फिलहाल आपको यूपी सरकार का ये प्लान कैसा लगा? क्या आपको लगता है कि ये प्लान लोगों के लिए लाभकारी साबित होगा? इसको लेकर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। विदित है कि इस समय यूपी की एक अच्छी खासी आबादी राशन कार्ड का लाभ उठाया करती है। सरकार भी लोगों के लाभ हेतु इन सरकारी राशन की दुकानों में लागू होने वाले नियमों में अपडेट करती रहती है। सरकार लोगों को कम मूल्य पर राशन उपलब्ध करवाने के लिए एक अच्छी खासी रकम खर्च करती ताकि गरीब से गरीब व्यक्ति भूखा न रहे। Bureau report, P D N news.